जब दिलीप कुमार के कारण सड़क पर पहुँच गया मनमुहंदे साई का पूरा परिवार दिलीप कुमार के बारे में कहा जाता है कि इंडिस्ट्री के बड़े बड़े निर्माताओं के लिए उन्हें अपनी फिल्म में साइन करना आसान नहीं था दिलीप कुमार खुद दे करते थे कि उन्हें किस के साथ काम करना और किस के साथ नहीं अगर उन्होंने फिल्म साइन कर भी ली तो निर्माताओं को उनके इशारे पर नाचना पड़ता था और जो बھی ऐसा करने से मना करता उन्हें इसकी भारी की मत चुकानी पड़ती थी माता माने जाते थे, उनकी मिलिकियत में पारा माउंट स्टूडियो भी शामिल था, जो उस समय का सबसे महनेगा फिल्म स्टूडियो माना जाता था, उन्होंने एक फिल्म के लिए दिलीब कुमार को साइन किया, इस फिल्म को लेकर किकु भाई ने काफी पैसे खर्च किये, लेकिन दिलीब कुमार के असहियो के कारण ये फिल्म बीच में ही अटक गई जिसके कारण किकु भाई को काफी नुकसान उठाना पड़ा, इसकी भरपाई के लिए दिलीब कुमार ने उन्हें अगली फिल्म बलप मास्टर में साहिरा बानों को साइन करने की सलहा दी, जो उन दिनों जंगली की सफलता के बाद बड़ी हीरोईन बन चुकी थी, किकु भाई ने दिलीब कुमार की सलह मानते हुए साहिरा को इस फिल्म के लिए साइन कर लिया, असली परिशानी तो अब शुरू हुई, दिलीब कुमार शूटिंग के दोरान साहिरा के लिए महंगी क पूरी करनी परती, जैसे तैसे फिल्म पूरी हो ही गई, लेकिन रिलीज से ठीक पहले साहिरा बानो ने किकु भाई के सामने ये शर्त रख दी कि फिल्म को टेकनी कलर में रिलीज किया जाए, इसका मतलब ये था कि फिल्म के प्रिंट को विदेश भेज कर उसे रंगीन बन आया जाए, कर्ज में डूबे किकु भाई को नानुकुर करते थे साहिरा बानो भी जिद्ध पर अडगई और दिलीद कुमार भी उनके समर्थन में आखड़े हुए, किकु भाई को उनकी बात मानी पड़ी ही, फिल्म जबरदस्त फ्लॉप साबित हुई, किकु भाई का स् दीरे दीरे बॉलिवोड के नंबर वन डाइरेक्टर बन गये लेकिन उन्होंने दिलीद कुमार को कभी माफ नहीं किया, एक बार जब लोगों ने उन्हें दिलीद कुमार को लेकर फिल्म बनाने की सलहा दी, तो उनका कहना था भले ही दिलीद कुमार बहुत बड़े प्रेटरों में एक हफते भी नहीं चलाया जा सकता, तो भलव वो ऐसे आर्टिस्ट को लेकर फिल्म क्यों बनाए?